Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, जैसा कि आप सबका एग्जाम कल है, इसको देखते हुए मैं स्पोर्ट्स करंट से कुछ क्वेश्चंस लेके आई हूँ जो आपको कल एग्जाम में एक दो क्वेश्चन अवश्य देखने को मिलेगा, वो भी करंट से रिलेटेड है। एंड जैसे कि स्पोर्ट्स जो फेडरेशन है उनके वर्तमान अध्यक्ष कौन है। तो दोस्तों, समय नष्ट न करते हुए चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जैसा कि सबसे पहले हम बात करेंगे IAAF यानी international association of athletic federation यानी विश्व एथलेटिक्स संघ, जिसकी स्थापना 1912 में हुआ था। इसके वर्तमान अध्यक्ष हैं सेबेस्टियन कोए, ब्रिटेन के। इसमें बस मैं वर्तमान अध्यक्ष की बात करूंगी, डिटेल में नहीं जाऊंगी क्योंकि सब चीज़ के बारे में आपको पढ़ाया गया है, ठीक है। एंड, uh, जो IAAF है इसके बारे में एक और चीज़ जान लीजिए कि दिसंबर 2019 में इसका नाम बदल करके वर्ल्ड एथलेटिक कर दिया गया है। एंड नेक्स्ट है AFI यानी कि एथलेटिक फेडरेशन ऑफ इंडिया। जिस प्रकार IAAF यानी वर्ल्ड एथलेटिक फेडरेशन विश्व लेवल पर एथलेटिक को कंट्रोल करती है, उसी प्रकार AFI भारतीय एथलेटिक्स संघ जो है भारत में एथलेटिक्स को संचालित करती है। तो AFI के वर्तमान अध्यक्ष हैं आदिल सुमरीवाला। AFI के स्थापना कब हुआ था? 1946 बंगलौर में। एंड नेक्स्ट है FIFA. FIFA जिसके बारे में आप सब जानते हैं, FIFA federation international de football association, जो फुटबॉल को विश्व में अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल मैचों का संचालन कराने वाली संस्था है, जिसके स्थापना 21 मई 1904 पेरिस फ्रांस में हुआ था। और इसका जो मुख्यालय है ज्यूरिख स्विट्जरलैंड है। एंड वर्तमान अध्यक्ष है गियानी इन्फेंटिनो। यहाँ पे मैं बस अध्यक्ष की बात करूंगी, पूरे डिटेल में मैं तो आपको सभी वीडियो में समझा ही दी हूँ। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट है आपका ICC इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, जिसका स्थापना 15 जून 1909 में हुआ था। वर्तमान अध्यक्ष हैं इसके ICC के ग्रेग बर्कले। ICC के सीईओ हैं वर्तमान में जियोफ एलर एलर्डिस, ठीक है। एंड नेक्स्ट है AIFF, ठीक है, AIFF यानी कि ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन, जो हिंदी में कहेंगे अखिल भारतीय फुटबॉल संघ, जो भारत में फुटबॉल संघ का नियंत्रण करती है, जिसकी स्थापना 23 जून 1937 शिमला में हुआ था। हेडक्वार्टर कलकत्ता पश्चिम बंगाल में है। और AIFF के वर्तमान अध्यक्ष हैं कल्याण चौबे। कौन हुआ, कौन है? कल्याण चौबे। नेक्स्ट है आपका BCCI, जो भारत में क्रिकेट को कंट्रोल करती है, ठीक है, BCCI, जिसके वर्तमान अध्यक्ष हैं रोजर बिन्नी। 1928 में इसकी स्थापना हुआ था। एंड यानी कि board of cricket cricket control in India, BCCI, board of cricket control in India. And next है OCA यानी ओलंपिक काउंसिल ऑफ एशिया, जिस प्रकार IOC इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी पूरे वर्ल्ड में ओलंपिक को नियंत्रित करती है, उसी प्रकार एशियन गेम को नियंत्रित करती है ओलंपिक काउंसिल ऑफ एशिया, यानी कि एशियन ओलंपिक संगठन, जिसका स्थापना 16 नवंबर 1982 को न्यू दिल्ली में हुआ था। एंड इसके वर्तमान अध्यक्ष हैं Sheikh Fahad Al Sabah. And next है FIH यानी कि इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन जो है, यानी विश्व हॉकी संघ के वर्तमान अध्यक्ष हैं मोहम्मद तैयब इकराम। नेक्स्ट है IHF यानी इंटरनेशनल हॉकी, IHF दोस्तों इंडियन हॉकी फेडरेशन, ठीक है, इंडियन हॉकी फेडरेशन यानी भारतीय हॉकी संघ के वर्तमान अध्यक्ष हैं मोहम्मद मुश्ताक अहमद। नेक्स्ट दोस्तों WADA, जिसका फुल फॉर्म है वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी, जिसकी स्थापना 10 नवंबर 1999 को स्विट्जरलैंड के लुसेन शहर में हुआ था। मुख्यालय है WADA का कनाडा मॉन्ट्रियल शहर में। वर्तमान अध्यक्ष है WADA के जॉन फाहे। इसके पहले विटोल्ड बांका थे, ठीक है, अब है जॉन फाहे जो अब ऑस्ट्रेलिया के पूर्व वित्त मंत्री हैं। एंड नेक्स्ट है दोस्तों NADA यानी नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी, जिसका स्थापना 24 नवंबर 2005 को जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम न्यू दिल्ली में हुआ था। इसका मुख्यालय न्यू दिल्ली है। एंड दोस्तों NADA के वर्तमान अध्यक्ष हैं अनुराग ठाकुर। जैसा कि आप जानते हैं NADA हो गया एंड साई हो गया, इनके जो अध्यक्ष होते हैं मिनिस्टर ऑफ स्पोर्ट्स इंडिया होते हैं, खेल और युवा मंत्रालय के जो मंत्री होते हैं, तो कौन है? अनुराग ठाकुर हैं। एंड नेक्स्ट है IOC इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के वर्तमान अध्यक्ष हैं थॉमस बाक। ठीक है, जैसा कि आप सबको पता है IOC की स्थापना 23 जून अठारह सौ चौरानवे को बैरन पियरे डी कोबर्टिन ने किया था, जिसके तहत प्रथम आधुनिक ओलंपिक खेल 6 अप्रैल अठारह सौ छियानवे को एथेंस के पैनाथेनिक स्टेडियम में स्टार्ट हुआ था। एंड नेक्स्ट है दोस्तों साई यानी स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया, जिसकी स्थापना 25 जनवरी उन्नीस सौ चौरासी को हुआ था। एंड दोस्तों साई के वर्तमान अध्यक्ष हैं अनुराग ठाकुर, क्योंकि जो खेल और युवा मंत्रालय के मंत्री होते हैं वही इसके अध्यक्ष होते हैं। तो खेल युवा मंत्रालय के जो अध्यक्ष कौन है, मंत्री कौन है, तो अनुराग ठाकुर है, तो यही इसके अध्यक्ष हैं। और साई के कार्यवाहक महानिदेशक कौन है, संदीप प्रधान है।
नेक्स्ट एंड लास्ट है IPC यानी इंटरनेशनल पैरालंपिक कमेटी, जो क्वेश्चन आपको पिछले स्टेट एग्जाम में बिहार में पूछा हुआ था। तो IPC इंटरनेशनल पैरालंपिक कमेटी, इसकी स्थापना 22 सितंबर उन्नीस सौ नवासी जर्मनी में हुआ था। इसका हेडक्वार्टर बान जर्मनी है एंड इसके अध्यक्ष हैं एंड्रू पार्सन्स। कौन है? एंड्रू पार्सन्स। इस प्रकार एक चौदह टॉपिक लेकर मैं आपके लिए आई थी जो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है और दो मिनट में आप इसको दो तीन बार वीडियो देख करके याद कर सकते हैं। तो दोस्तों आई होप कि आप सबका एग्जाम अच्छा जाए एंड आप सबको गॉड ब्लेसिंग, भगवान आप सबका पेपर अच्छा कराए। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।